नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का पाथफाइंडर उपर तो दोस्तों DRC याने Democratic Republic of Congo में काफी टाइम से अगर आप देखें तो civil war की situation बनी हुई है और यहाँ पे UN peacekeeping missions भी अंजाम दिया जा रहा है और उसी में इंडियन आर्मी भी deployed थी अब दोस्तों हुआ यू कि इं नुकसान पहुचाने की कोशिश की गई लेकिन इंडियन आर्मी ने इसका करारा जवाब दिया है और किसी भी एसेट को कुछ भी नुकसान पहुचाने के पहले ही इन civilian armed groups को वापस कर दिया गया है तो आपको आपको जानना जरूरी है दोस्तों यहां पर आप जानने की UN peacekeeping मिशन क्या होता है नंबर बन नंबर टू कॉंगो में क्या सिच्वेशन है वो भी जाने और बाकी तो आपको मालूम ही है जो न्यूस है कि इंडियन आर्मी ने मंडे को इस attempt को रोग दिया काफी यूएन मिशन पर इस प्रकार के अटाक किये गए हैं DRC में लेगिन जहां पर इंडियन आर्मी तैनाद थी उन्होंने करारा जवाब दिया है दूसरो में नाम किंजल चौज रही है मैं आपका स्वाथ करता हूं पाथ फाइंडर पर जल्दी से जाए जाके चानल सब्सक्राइब कर रहे हैं तो करेंट अफेर्स के लिए आप निश्चिंत हो जाएंगे अगर आप इसमें अन्रूल करें इस फ्री ऑफ कॉस्ट इसमें आपको कोई भी कीमत अदा नहीं करनी है इसके सिवा अगर आपने सब्सक्रिप्शन लेने का सोच रहे हैं तो 20% आफ चल रहा है कॉम्ब तो न्यूज में क्या है दोसरों इंडियन आर्मी दुनिया भर में अपने वेलर एंड करेज दोनों के लिए रिनाउंड हर जगह अपने वेलर करेज की इनकी गाथा हर जगह बताई जाती है सुनाई जाती है और इसी में ये कभी humanitarian assistance के लिए भी आगे बढ़ती है तो कभी civilian duties को भी अन्जाम देती है कुछ इसी duty को इस वक्त as a UN personnel बस uniform अलग है अंदर वही इंडियन आर्मी के forces है तो blue helmet पहने UN personnel इस वक्त DRC में भी deployed है और वहाँ पर DRC में जो UN के base थी उस पर कुछ civilian armed groups ने attack करने की कोशिश की गई कोशिश की purpose था इसका कि वहाँ पे जो hospital है उसको नुकसान पहुंचाया जाए साथ जो base है उसको भी नुकसान पहुंचाया जाए पर इसको इन्होंने अंजाम देने से रोग दिया है तो दोस्तों यहाँ पे जो mission है UN peacekeeping mission है DRC में इसको काफ़ ज्यादा criticize भी किया जाता है क अब तक यहाँ पर जो civil war है वो बंद नहीं हुआ है civil war सालों से अभी तक चली आ रही है तो यहाँ पर जो UN peacekeeping mission है Congo में उसको मोनस्को के नाम से भी abbreviation है मोनस्को UN peacekeeping mission in Congo को ही कहते हैं तो यहाँ पे कुछ civilian armed groups ने large scale looting की UN assets की जहाँ जाए UN bases टे उन पर attack करने की कोशिश की 100 of protesters armed होके UN peacekeeping forces के warehouse को लूटने की कोशिश किये एंड उसी में eastern DRC में भी इन्होंने attack किया जहाँ पे अगर आप देखे तो इंडियन peacekeeping mission भी इस वक्त मौझूद थी कुछ UN office complex को भी इन्होंने Congo में ransack करने की कोशिश की लेकिन इंडियन army ने इसको intercept कर लिया timely और right time पे situation को आपस लोटना पड़ा यह जो UN peacekeeping mission से उलजने civilian armed groups यहाँ पर आये थे पर दोस्तों यहाँ पर जानना जरूरी है कि आखिरकार कॉंगो में situation क्या है तो अगर आप देखें कॉंगो में जो civil war चल रहा है कोई नया नहीं है यह 1994 रवांडा के genocide से ही चला आ रहा है तो दोस्तों में है यहाँ पर आप देखें तो इस यूगांडा तो यूगांडा अलाइंड है northern part of DRC यह जो southern and western part है यह अगर आप देखें तो government अलाइंड है government control में है जहाँ पर government का capital रहा DRC का capital किन सहसा भी मौजूद है तो दोस्तों रवांडा की अगर हम बात करें तो वहाँ पर हुत जो लोग थे वो मौजूद थे और उनको DRC उन्होंने रवांडा छोड़के भागना पड़ा और वो DRC आ गए और फिर हुटू से ही वो जो हुटू जिनोसाइडरी थे वो यहीं से DRC से वापस रवांडा पर अटाक करने लगे रवांडा में जो तुटसी population मौजूद थी और वहीं से यह civil war अब चलता आ रहा है और तब से अब तक हजारो फैमिली इस situation से उजड़ गए हैं हजारो फैमिली उजड़े हैं और इतना ही नहीं कई जाने भी गई हैं अब कॉंगो की अगर मैं टाइम लाइन से बताऊं तो दोस्तों अपने आप में यह क्लास 15 मिनट 20 मिनट की हो जाएगी तो इसको फिर कभी हम कवर करेंगे अगर आप कहें तो लेकिन अभी के लिए आपको इतना ही जाना जरूरी है मैप अगर आप देखे तो आप से कुछ समझ सकते हैं यहां पे मिलिशिया के कंट्रोल में कुछ रवांडा लाइन है कुछ युगांडा ल इलाकों में nations and communities के बीच में peace को अंजाम दिया जाए peace ensure करवाया जाए तो इसमें अगर आप देखे तो multinational force होती है सब की सब एक साथ काम करती है अंडर a common helmet जो की blue color की होती है इसलिए इनको blue helmet भी कहते है blue beret या blue helmet भी इनको often कहा जाता है most peace keeping operation अगर आप देखे तो UN के द्व मिल कर यहां पर काम करती है और potential armed conflict को रोपने का कोशिश करती है peace keeping forces अगर आप देखे तो usually आप देखे तो lightly armed होते हैं ज्यादा force ज्यादा weapons use नहीं करते and force तभी इस्तमाल करते हैं जब वो necessary हो and exceptional circumstances हो otherwise कोशिश की जाती है कि minimal force से ही काम चल जाए department of peace operation होता है United Nation में जो की peace keeping व मौझूद होते हैं वहां पर peace process को observe करते हैं monitor करते हैं post conflict ex combatants को मदद देते हैं कि वो peace agreement जो उन्होंने sign किया है उसको implement करते रहें and इस प्रकार से अगर आप देखे तो इस assistance अलग-अलग रूप में देखने मिलते हैं कुछ confidence building measure भी होता है UN peace keeping forces के होने से साथ-साथ peace ensure करने मे power sharing arrangement को भी जो अलग-अलग factions है उनके बीच में जो power sharing arrangement है उसको जनोंने sign किया है वो भी fulfill करें उसके लिए भी प्रयास करते हैं electoral support भी करते हैं कि महाँ पर चुनाओ properly हो सके rule of law को strengthen करते हैं और economic और social development में भी मददगार साबित होते हैं UN peacekeeping missions जो यहाँ पर मौजूद होते हैं इनकी तीन basic principle होती है जिससे यह guided होते हैं पहला होता है दोस्तो consent of the parties यह forceful नहीं होता top down नहीं होता सामने वाले parties को consent जब वो देते हैं कि हाँ आप आईए यहाँ पर तो ही यह आके मौजूद होते हैं government बोले यहाँ पर UN peacekeeping force की आवशकता है तो ही यह आते हैं दूसरा होता है दोस्तो impartiality किसी के साथ भी partial नहीं होंगे government या militants जो भी है इसके सिवा non-use of force except in self-defense use of force अभी होगा जब self-defense होगा और जो mandate है जिसके लिए भीजा गया है उसको defend करना है हरालत में तो इन्हीं को blue berets भी कहा जाता है या blue helmets भी कहा जाता है क्योंकि इनका जो lightly colored blue helmet होता है द दोस्तों आजी क्लास पसंद आई हो तो like जरू करें अपने दोस्तों के साथ इस चैनल को share करें एंड वीडियो को subscribe वीडियो को share जरू करें चैनल को subscribe करें इसके सिवा अगर आप अपने अकाडमी सब्सक्रिप्शन लेने का सोच रहें तो use the code kc10 क्योंकि सब्सक्राइब कर करें और जल्दी से जाएं जाके enroll कर लें इसके सिवान academy unlock offer चल रहा है एक साल की सब्सक्रिप्शन की कीमा तो 55,038 रूपीज पर प्लस कॉम्बो जिसमें GS भी है और एक साल की आइकनिक कॉम्बो की कीमा तो 7722 रूपीज जिसमें GS की आइकनिक सब्सक्रिप्शन है और साथ म इसका फाइदा उठा ले यूपीज सी नोटस 2.0 भी हम प्रोवाइट कर रहे हैं तो comprehensive coverage है सारे topic का time lines mind maps भी आपको मिल रहे हैं एक सालिया उसे अधिक की प्लस icon एक कॉम्बो सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो आपको free of cost घर पर पहुंचवा दिया जाएगा तो य रिजल्ट नहीं मिलता तो आपको एक साल का extension भी मिलता है 0% EMI पर loan available है आप देख सकते हैं हमारे बहुत सारे learners है जो टॉपर्स बन चुके हैं तो इसका फाइदा आप जरूर उठाएं एंड-to-end preparation live mentorship तो फाइदा आप उठाएं लिजेंस wisdom series अमरं कर रहे है road to labasna July 20 से start हु thank you so much for joining have a great day